प्यारे बच्चों नमस्कार, Gyansindhu coaching classes में जुड़ चुके हैं आप अरुणेश कुमार के साथ। चलिए यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए महत्वपूर्ण रचनाएं और लेखक, यहां से दो अंक आपको मिल जाएंगे, दो राय नहीं है। गारंटी के साथ मैं इस वीडियो को देने जा रहा हूं। अगर आप यहां पर पढ़ लेते हैं, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट कर लेंगे, बहुत लंबा नहीं है, छोटा सा वीडियो है, और यहां से दो अंक आपके 100% दो अंक पक्के हो जाएंगे। तो 70 में 70 की तैयारी, 70 में 70 की तैयारी करना है आपको हमारे साथ रह करके। चलिए प्रारंभ करते हैं। तो पहला क्या है? पंचपात्र। हजारों बार पूछा गया प्रश्न है कि पंचपात्र जो है, पंचपात्र के रचयिता कौन है? पंचपात्र 2017 में पूछा गया, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की रचना है। पीडीएफ इसकी पाइएगा, डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक है, जहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा और आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। सूरज का सातवां घोड़ा 2016 की बोर्ड परीक्षा में आया प्रश्न, धर्मवीर भारती। सूरज का सातवां घोड़ा धर्मवीर भारती। आवारा मसीहा किसकी रचना है? तो आवारा मसीहा के विष्णु प्रभाकर हैं। कई बार, हजार बार पूछा गया, आवारा मसीहा में किसकी जीवनी है? शरद चंद की जीवनी है। अनाम दास का पोथा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। भोर का तारा जगदीश चंद माथुर की है। भोर का तारा के लेखक जगदीश चंद माथुर। भाषा विज्ञान बाबू श्याम सुंदर दास। भाषा विज्ञान के रचयिता कौन है? बाबू श्याम सुंदर दास। बाबू श्याम सुंदर दास की रचना कौन है? भाषा विज्ञान। तो भाष्या याद कर लीजिए, भाष्या, ठीक है, भाष्या, भाषा विज्ञान बाबू श्याम सुंदर दास। और, और आहुति, आहुति इलाचंद्र जोशी की रचना है, 2022 की परीक्षा में, यानी इसी बार पूछी गई आहुति रचना किसकी है? इलाचंद्र जोशी की। आहुति किसकी है? इलाचंद्र जोशी की है। इलाचंद्र जोशी किसके लेखक हैं? आहुति के लेखक हैं। पतितों के देश में राम वृक्ष बेनीपुरी आदमी के वेश में, पतितों के देश में राम वृक्ष बेनीपुरी, 16 में आई रचना पतितों के देश में राम वृक्ष बेनीपुरी, मृगनयनी वृंदावनलाल वर्मा की रचना है। बोलो मृगनयनी किसकी है? वृंदावनलाल वर्मा की है। बोलो मृगनयनी किसकी है? वृंदावनलाल वर्मा की है। हिमालय की पुकार जयप्रकाश भारती, 18 में आई, 16 में आई और शायद 22 में भी आई है। हिमालय की पुकार जयप्रकाश भारती की रचना है। कान खोलकर सुनिए, कानों में पैक कर लीजिए, दिमाग में उतारिए और कलम के माध्यम से परीक्षा में लिखिएगा। हिमालय की पुकार जयप्रकाश भारती, गेहूं और गुलाब राम वृक्ष बेनीपुरी। <clears throat> गेहूं और गुलाब राम वृक्ष बेनीपुरी, मेरी असफलताएं बाबू गुलाब राय की आत्मकथा है मेरी असफलताएं। अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर, ईश्वर दिनकर, ईश्वर दिनकर। चिंतामणि छाया हुआ नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल, चिंतामणि छाया हुआ राम नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल, चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अजात शत्रु जन्मेजय का नाग यज्ञ आचा जयशंकर प्रसाद की रचना है, जयशंकर प्रसाद की है। अजात शत्रु चंद्रगुप्त, पैरों में पंख बांध कर बढ़ते चलो बढ़ते चलो, राम वृक्ष बेनीपुरी उड़ते चलें, पैरों में पंख बांध कर उड़ते चलें, राम वृक्ष बेनीपुरी। दुनिया रंग बिरंगी जयप्रकाश भारती, दुनिया रंग बिरंगी जयप्रकाश भारती। रस मीमांसा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, महान आलोचक, प्रसिद्ध आलोचक, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले, हिंदी शब्द सागर की भूमिका में हिंदी साहित्य का विकास के रूप में लिखने वाले आचार्य रामचंद्र शुक्ल रस मीमांसा के भी लेखक हैं। गांधी जी की देन, गांधी जी की देन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। शिक्षा एवं संस्कृति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। अनंत आकाश जयप्रकाश भारती की रचना है। अनंत आकाश किसकी है? जयप्रकाश भारती की रचना है अनंत आकाश। मकरंद बिंदु पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की रचना है। मकरंद बिंदु किसकी है? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की है। मकरंद बिंदु किसकी है? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की है। और इंद्रजाल किसकी है? इंद्रजाल, गुंडा, छाया, प्रतिध्वनि, कंकाल, इरावती, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामी जयशंकर प्रसाद की रचना है। तो यहां पर जयशंकर प्रसाद की रचना इंद्रजाल है। मकरंद बिंदु पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। झांसी की रानी सुभद्रा कुमारी चौहान, झांसी की रानी वृंदावन लाल वर्मा, दोनों लोग हैं। झांसी की रानी वृंदावन लाल लाल वर्मा, झांसी की रानी वृंदावन लाल वर्मा, झांसी की रानी की समाधि पर सुभद्रा कुमारी चौहान। फिर देखिएगा तीर्थ सलिल पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, तीर्थ सलिल पदुमलाल <coughs> पुन्नालाल बख्शी। तीर्थ सलिल किसकी है? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की है। तीर्थ सलिल पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। उजली आग रामधारी सिंह दिनकर। हो कहीं पर आग लेकिन आग जलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, दुष्यंत कुमार ने कभी लिखा था। तो उजली आग रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। ठूठाम भगवत शरण उपाध्याय, ठूठाम 2018 में पूछी गई, भगवत शरण उपाध्याय की रचना है। चतुर चंचला गोपाल राम गहमरी, चतुर चंचला बोलो गोपाल राम गहमरी, चतुर चंचला गोपाल राम गहमरी, चतुर चंचला गोपाल राम गहमरी। चतुर चंचला किसकी है? गोपाल राम गहमरी की है। जंगल के बीच राज्यश्री जयशंकर प्रसाद।
राजश्री जयशंकर प्रसाद, जंगल के बीच, जंगल के बीच श्री राम शर्मा आचार्य, रूपक रहस्य श्याम सुंदर दास, रूपक रहस्य श्याम सुंदर दास, कहनी अनकहनी धर्मवीर भारती, 11 वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल। बोलो 11 वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल, 11 वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल, रेती के फूल रामधारी सिंह दिनकर, कहनी अनकहनी धर्मवीर भारती, रेती के फूल रामधारी सिंह दिनकर, चलो चांद पर चलें जयप्रकाश भारती, चलो चांद पर चलें जयप्रकाश भारती, चलो चांद पर चलें जयप्रकाश भारती, रेती के फूल रामधारी सिंह दिनकर, तुम चंदन हम पानी, एक ललित निबंध है, विद्यानिवास मिश्र का कई बार पूछा गया, तुम चंदन हम पानी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास की है। प्रतिध्वनि, बोलो प्रतिध्वनि किसकी है? जयशंकर प्रसाद की। प्रतिध्वनि तितली, कंकाल, इरावती, सज्जन, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामी, जन्मेजय का नाग यज्ञ, राजश्री कल्याणी, ये किसकी है? जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी की बार बार पूछी जाने वाली रचना है। विचार भी थी आचार्य रामचंद्र शुक्ल, दो बार पूछी गई। विचार भी थी आचार्य रामचंद्र शुक्ल। What people Ramdhari Singh Dinkar, what people Ramdhari Singh Dinkar, उनका बचपन यूं बीता जयप्रकाश भारती, उनका बचपन यूं बीता जयप्रकाश भारती, उनका बचपन यूं बीता जयप्रकाश भारती, उनका बचपन यूं बीता जयप्रकाश भारती। खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय, खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय, खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय, तितली जयशंकर प्रसाद की रचना है। एक घूंट जयशंकर प्रसाद की रचना है, एक घूंट जयशंकर प्रसाद की रचना है, तितली जयशंकर प्रसाद की रचना है। उनका बचपन यूं बीता जयप्रकाश भारती, खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय, तितली जयशंकर प्रसाद। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। मात्र 8-10 मिनट का ये वीडियो आपको ढेर सारे अंक दिलाने में कामयाब कर देगा। यानी दो अंक ढेर सारे ही होते हैं, दो अंक से आप टॉपर बनना रह जाएंगे, दो अंक से आप ले आएंगे तो टॉपर बन सकते हैं। दो अंक की कमी से न जाने क्या-क्या कुछ हो सकता है, भविष्य चौपट हो सकता है। तो ये दो अंक मत छोड़िएगा मेरे यार मेरे दोस्त। ये पीडीएफ भी डाउनलोड कीजिएगा डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक से, अपनी नोटबुक पर नोट कर लीजिएगा। और अगर आपके पास क्वेश्चन बैंक में ये लिखा है तो मत नोट कीजिएगा, अगर आपके क्वेश्चन बैंक में ये कोई नहीं है तो ज़रूर नोट कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। मिलते हैं कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।